हेलो दोस्तों तो आज मैं matar paneer की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली थी, उसमें मैंने ऑयल पहले इसे अच्छे से गर्म कर लिया। उसके बाद मैंने एक तेज़ पत्ता, दो छोटी इलायची, एक चीन, दालचीनी का टुकड़ा और उसके बाद मैंने ऑनियन, गार्लिक एंड जिंजर का पेस्ट इसके अंदर डाल दिया है और उसको हम अच्छे से चलाएँगे। जब तक चलाते रहेंगे तब तक ये अच्छे से तेल ना छोड़ती। बट इसका पेस्ट पकने के बाद हम इसमें एक वन स्पून नमक ऐड कर देंगे, जिससे कि इसमें ना सब्ज़ी के अंदर मिठास बहुत अच्छी आती है। Then उसके बाद मैंने इसमें टमाटर की प्योरी ऐड कर दी है। टमाटर की प्योरी में भी मैं एक स्पून इसमें नमक ऐड करूँगी। मैंने वन स्पून इसके अंदर भी नमक ऐड करने से ये अच्छे से हमारी टमाटर की प्योरी भी अच्छे से पक जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में। और ये फिर मैंने इसके अंदर एक हल्दी, एक वन स्पून हल्दी पाउडर ऐड किया। उसके बाद मैंने वन स्पून धनिया पाउडर ऐड करूँगी। उसके बाद मैंने इसमें वन स्पून गरम मसाला ऐड कर दिया है। अब मैं इसको अच्छे से चलाऊँगी। इसको तब तक चलाना है जब तक कि ये अच्छे से इसके अंदर घुल मिल ना जाए मसाले, और जब तक कि ग्रेवी अपना अच्छे से इसमें ऑयल ना छोड़ दे तब तक ये पकती नहीं है ग्रेवी। अब देख सकते हैं आप वीडियो में कि हमारी ग्रेवी पकने के लिए तैयार है और हमारी ग्रेवी पक चुकी है। उसके बाद मैंने इसमें मावा डाला है, जो कि हलवाई लोग इसमें अक्सर मावा ही डालकर बनाते हैं matar paneer की सब्ज़ी, तो मैं भी उसी स्टाइल से बनाती हूँ। उसके बाद मैं इसमें वन स्पून शुगर ऐड कर देती हूँ, जिससे कि सब्ज़ी के अंदर हल्का सा मिठास आ जाएगा। और ये देख सकते हैं आप वीडियो में। उसके बाद मैंने इसमें मटर ऐड कर दिए जो मैंने पहले से ही उबाल के रखी थी। अब इसको हम थोड़ी देर चलाएंगे। देख सकते हैं कि हमारा ये गाढ़ी हो चुकी है ग्रेवी। तो then उसके बाद हम इसमें हमारे यहाँ पे थोड़ा ना दूध डालकर बनाते हैं। फिर मैंने इसके अंदर वन गिलास दूध ऐड कर दिया था, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। ये भी अभी हमारा गाढ़ा हो चुका है। अभी हमारी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी है, तो अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी लगे तो उसके लिए ना आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने वन गिलास इसमें पानी ऐड किया है। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी अच्छी से उबल रही है, इसमें उबाल आ चुका है और आप इसका कलर भी देख सकते हैं। उसके बाद हमारी सब्ज़ी बनने के लिए तैयार हो चुकी थी। तो then मैंने इसमें पनीर ऐड कर दिया। पनीर के पीसेस इसमें मैंने डाल दिए हैं। अब थोड़ी देर हम पाँच मिनट के लिए इसको अच्छे से ढक कर मैंने रख दिया। उसके बाद हमारी सब्ज़ी अच्छे से बन के तैयार हो चुकी है। देखो अच्छे से बन गई है। उसके बाद मैंने इसमें धनिया ऐड कर देती हूँ, जो कि मैंने बारीक धनिया काट के रख रखा है, तो मैंने धनिया ऐड कर दिया है। और एक सीक्रेट होता है हमारे यहाँ, मैं सब्ज़ी ऐसे बनाती हूँ कि कसूरी मेथी को मैंने इसमें कस के ऊपर से, जब सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो जाती है तो हम इसमें ऊपर से कस के डाल देते हैं, जिसको मैंने अच्छे से तवे पर कसूरी मेथी को भून लिया था। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। देखो कितना अच्छा कलर आ चुका है matar paneer का। तो कुछ इस तरीक़ा से आप ही matar paneer की सब्ज़ी।